हेलो फ्रेंड, नमस्कार, welcome to my channel visa guide. Visa guide देखने वाले आपसे फ्रेंड्स का मैं हार्दिक स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज मैं आप लोगों को बताऊंगा कि ऐसा कौन सा कंट्री है, ऐसा कौन सा देश है जहां बहुत कम पैसे में आप ट्रैवल कर सकते हैं और ट्रैवल हिस्ट्री बना सकते हैं और वहां घूम सकते हैं, वहां एक्सप्लोर कर सकते हैं और वहाँ सब कुछ अच्छा अच्छा देख सकते हैं। तो दोस्तों, अभी तक जिन्होंने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है उनसे मैं रिक्वेस्ट करूंगा कि आप मेरे चैनल के साथ में जुड़ जाइए, आप मेरे चैनल के फैमिली में जुड़ जाइए। तो अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो फटाफट सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि वीडियो पाँच मिनट की है, बहुत लंबी नहीं है और आपको मैं सब कुछ एक्सप्लोर करके बताऊंगा, सब कुछ आपको बताऊंगा इस वीडियो के अंदर। नमस्कार फ्रेंड्स, मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स ऐसे हैं जो बाहर किसी और कंट्री में घूमना चाहते हैं, लेकिन बजट उनका ज़्यादा ना होने के कारण वो सोचते हैं कि कहाँ जाएं, तो उनकी बस एक ही पसंद रहती है कि थाईलैंड या फिर वो इंडिया में ही घूम के रह जाते हैं। दोस्तों, थाईलैंड अच्छा है, बहुत अच्छा है घूमने के लिए, लेकिन कई और कंट्री भी हैं जहाँ पे आप घूम सकते हो और कम बजट में आप घूम सकते हो। और जैसे कि आप लोगों ने अभी तक सुना था इंडोनेशिया, इंडोनेशिया की करेंसी इंडिया से काफ़ी लो है, तो बहुत सारे फ्रेंड्स मेरे ऐसे हैं जो इंडोनेशिया भी घूमते हैं, इंडोनेशिया भी गए हैं। फ्रेंड्स, मैं आज आपको बताऊंगा कि अगर आप इंडियन पासपोर्ट होल्डर हो तो आप कहाँ जाओ, कहाँ पे आपकी करेंसी, कहाँ आपको करेंसी मिलेगा सबसे कम रेट पे और सबसे ज़्यादा चीप कंट्री अगर आपको कोई मिलेगा तो कौन सी कंट्री है, तो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। फ्रेंड्स, आप कहीं भी जाते हैं घूमने के लिए, सबसे ज़रूरी चीज़ें हैं वो ये है कि एकोमोडेशन आपको मिलना चाहिए, फ़्लाइट टिकट आपको सस्ती पड़नी चाहिए, फ़्लाइट टिकट जो आपको मिले वो कम रेट का मिले और उस कंट्री का वीज़ा बहुत ही आसानी के साथ आपको मिल जाए। वहाँ आप जहाँ रुक रहे हैं वहाँ आपको होटल बुकिंग बहुत ही कम दाम पे आपको मिले। तो फ्रेंड्स, आज मैं बात करूंगा ईरान के बारे में। मेरे बहुत सारे फ्रेंड्स ऐसे हैं जो ईरान का नाम सुना होगा, बहुत से फ्रेंड्स गए भी होंगे। दोस्तों, मैं आज ईरान की बात करता हूँ। ईरान कंट्री बहुत ही खूबसूरत है और इंडिया से ईरान के लिए फ़्लाइट बहुत ही सस्ती है। अगर अगर जब सीज़न ऑफ होता है तो इंडिया से ईरान की फ़्लाइट साढ़े छः से सात हज़ार रुपये में राउंड ट्रिप आपको मिल जाता है और इतने कम प्राइस में आप ईरान घूम सकते हैं, एक्सप्लोर कर सकते हो। और ईरान में, ईरान ईरान में, ईरान की राजधानी तेहरान और बहुत ही खूबसूरत बहुत खूबसूरत कंट्री है। वहाँ पे बहुत सारे मतलब प्राचीन इमारतें हैं। अगर आपको इमारत देखना है प्राचीन तो आप वहाँ पे जाके घूम सकते हैं और बहुत ही ज़्यादा आपको वहाँ मज़ा आएगा। और ईरान की अगर मैं बात करता हूँ तो वहाँ आपका रहना, खाना, पीना सब कुछ बहुत सस्ता है, इंडिया से काफ़ी सस्ता है ईरान, ठीक है। और वहाँ पे आपको ज़्यादा पैसा खर्चा करने की कोई ज़रूरत नहीं, ज़्यादा पैसा ले जाने की कोई ज़रूरत नहीं है। दूसरी मैं बात करता हूँ वीज़ा की, तो फ्रेंड्स ईरान का वीज़ा इंडियन पासपोर्ट होल्डर के लिए बहुत ही बढ़िया है और बहुत ही कम प्राइस में आपको वीज़ा मिल जाता है। ईरान के वीज़ा की कैटेगरी दो तरीके के हैं। पहला फ्रेंड्स ऐसा है स्टिकर वीज़ा। स्टिकर वीज़ा आपको एम्बेसी से मिलेगा जो आपको पच्चीस सौ से तीन हज़ार के बीच में आपको मिल जाएगा। आ, उसके बाद जो दूसरा वीज़ा है वो वीज़ा ऑन अराइवल है। वीज़ा ऑन अराइवल की फ़ीस ज़्यादा है, तो मैं आपसे यही रिकमेंड करूँगा कि आपसे यही कहूँगा कि अगर आप ईरान घूमने के लिए जा रहे हो तो आप स्टिकर वीज़ा ही लगाएं, क्योंकि स्टिकर वीज़ा आपके पासपोर्ट पर लगेगा तो एक ज़्यादा अच्छा लगेगा और वीज़ा ऑन अराइवल से बेटर रहेगा। फ्रेंड्स मैं आप करेंसी की बात करता हूँ जो कि सबसे ज़रूरी है। तो दोस्तों ईरान का जो करेंसी है वो बहुत ही लो है, बहुत दुनिया में सबसे ज़्यादा लो करेंसी अगर किसी कंट्री की है तो ईरान की है। फ्रेंड्स इंडिया का एक रुपये ईरान का छः सौ आठ रुपये आज का रेट चल रहा है, कभी-कभी तो साढ़े छः सौ के आसपास पहुंच जाता है। तो आज का रेट जो चल रहा है वो छः सौ आठ रुपये एक, अगर आप एक इंडियन रुपीज़ देते हो तो आपको छः सौ आठ ईरानी रियाल आपको मिलता है। और अगर मैं महंगाई की बात करूं तो ईरान में महंगाई बहुत ज़्यादा नहीं है, आपको वहाँ पानी बहुत ही सस्ता मिल जाएगा। और आपको वहाँ अगर आपको खाना खाना है तो खाना भी आपको रेस्टोरेंट में मान चलिए कि सौ से डेढ़ सौ रुपये में आपको इंडियन रुपीज़ में आपको मिल जाएगा। और ट्रांसपोर्टेशन की मैं बात करता हूँ तो ट्रांसपोर्टेशन भी आपको वहाँ पे ज़्यादा महंगा नहीं है, आपको काफ़ी कम रेट पे मिल जाएगा। और अगर आप होटल होटल भी अगर आप देखते हो, हॉस्टल देखते हो तो बहुत सारे तेहरान में हॉस्टल हैं और बहुत सारे होटल हैं जहाँ पे आप रुक सकते हो। इसका प्राइस भी बहुत कम, आपको मान के चलिए कि तीन सौ से चार सौ से आए होटल वहाँ पे स्टार्ट होता है। अगर आप हॉस्टल लेते हो तो तीन सौ, दो सौ, ढाई सौ, डेढ़ सौ के आसपास आपको वहाँ पे मिल जाएगा। और उसके बाद मैं बात करता हूँ कंट्री घूमने के लिए, तो कंट्री बहुत ही खूबसूरत है, आप वहाँ विजिट कर सकते हैं। विजिट करके आप वहाँ जाइए और मुझे बताइए आपको ईरान का एक्सपीरियंस कैसा लगा, आप हम लोग के साथ में शेयर कर सकते हैं। फ्रेंड्स अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ Like Share Subscribe ज़रूर करिएगा। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much.